हालो फ्रेंस इस वीडियो को जरे हम Бात करेंगे साले में स्ट्रेटेश के बार में soks में काल कर सकते अगार एम गुरूबार की बात कहती है इस टोक में छीट देखने सब्सक्राइब करें तो यहां पर मार्केट ने पूरी तरफ से रिवार्स ले चुकि आज यहां पर कांफारमेशन मील चुका अगर हम निप्टी की बात करें बैंक की बात करें और ज्याधा तो रिवार्सल का है मतलब बूलिश पैटन या बूलिश कैंडल फोर्म होएं तो पूलिश पैटन हमें वजर आए आप यहां पर कहसे हैं यह और काप एंडल कहसे हो और यहां राउंडिंग बोटम भी कहसे हो फिल दोनों बहुत इची बुलिश है यहां से अटाम किया था ब्रेक नहीं कर पाया फॉल हो गया और आज जाके वही लेवल के आसपास क्लोजिंग दें मतलब काप एंडल का पैटन फॉर्म किया है तो काल अगर इस लेवल ब्रेक कर जाता है ब्रेक करने के बाद और इसे री टेस्ट करते है या इसके उपर कुस कर जाता है तो बड़ी अच्छी मोमिंट या पर में मिल सकते हैं नहीं बाइंक करेंगर चांट करेंगे आच्छो का लेवल में इस टोक को भाई करेंगके टार्गिट और चनुनेस सब्साथ और सफ़ाइब का लेवल पर हम स्टाप प्लास सेट करेंगे तो लिए यहां पर मतलब मेंगा स्टोक है लेकिन इंटारे के लिए कोई फर्क नहीं वरता है चलिए यहां पर हमें फॉलिंग इस का पैटरन देखने को मिल रहा है मतलब इन दूनों रेंज की बीच में ट्रेट कर रहे है जो उपर का जो लेवल है आपके सेक्टी बहुत ही अच्छी कासी रेज में तो यह रेस्टेंस लेवल अगर काल यहां पर ब्रेक कर जाता है इसकी उपर जाता है तो इस टोक में बड़ी अच्छी मोमेंट मिल सकते क्योंकि फॉलिंग इस से टोक को हम बाइ करेंगे उननीज साच्छो चार का लेवल पे स्टोक को बाइ करेंगे टार्गेट हो का दोसा टार्गेट 19,820 का लेवल और इस टार्गेट स्टोक लास हम रखेंगे 19,300 का लेवल पे यह हो गई बाइंगी साच के लिए लेकन अगर मार्केट ब्यारिश रहता है तो इस टोक यह ऐसा अगर फॉल काना शुरू कहें और इस निशी के ट्रेंड लाइन को ब्रेक का आप यहां पर ट्रेडिंग करेंगे तो नेस्टल होगा ही हमारा दूस्ता अंट्रेट इसित्ट करेंगे को बाद कर लेते हैं तो गुरु वार के लिए मारा थी का इन्डू सेंड़ यह आन पर बॉलीश आ पर नजर आ रहे वैसे इस तो जैफिरेंड की तरफ से जैसे आप पर बाइक को लाया उसके बाद से और तेजी से भाग रहा है तो दिखिए यहां पर भी आपके साकते हो कि राउंडिंग बॉटम कह साकती हो और यह बहुत यह अच्छी बुलिश पैटर्न मज़र नज़र आ रही है तो का लगार इस लेवल तूटता है जो उपर कर निकलाए और 1097 का लेवल पर हम स्टाप्लास सेट करेंगे इंडूशन बैंक में तो इंडूशन बैंक में सेलन का कोई पैशा राएगा तो उसका अपडेट मेरा टेलीग्रम पर आपको मिल जाएगा लाइप मार्केट में फिलाल उसका कोई चांस यहां पर नहीं मिल सकते हैं फिलाल करके बैटा हुआ है मतलब काल करने का पूरा चांस देखने को मिल रहा है लूपीन में तो यह जो निशे का सपोर्ट लेवल है पहले तो दिखिए एक सपोर्ट दूसरी बर वही लेवल पर तीस्ती टाइम चौथी टाइम और पांच वही लेवल पर सपोर्ट ले लिया है अगर लेएंक को ब्रेंक देता थे वा इसकीनिसे होल कर जाते हैं रिट्च करते तो बड़ा रश्च कर सकते लिख़े इस तरप का ड्यांप में कभी को रिडिस नहीं करते पांगर चांही लेंघ चायगा आपको अच्छी मोमेंटम में सब्सक्ता है 674 के निसे स्टोक्स में सेल बनेंगा पहले 6-6-9 दूसर ते 6-6-7 चैना 6-7-9 के लेवल पर हम स्टाप्लस सेट करेंगे तो यह सारे स्टोक को घरिए आपको आपको आच्छी मोमेंटम में सकता है आपको इपको दिखा रहा हो एक है यहां पर हमें बॉपर का ट्रेलनान को आपको ब्रेक आउट मिलने पर वाइक करना था तो इसी आपर ब्रेक किया था अगर आपने बाइक होगा तो बहुत इची प्रॉफिट मिला होगा हमारा जो पहला Target थे या पर 522 और 520 दूनों Target या पर hit हो चुका था मतलब मरीकुber मेरा Target मिल चुका था दूसरा हिटोग दिया था काल का वीडियो में RVL bank अगर हम RVL bank को देखते वैसे RVL bank भी बहुत यह फी मोमेंटम दिया था दोनों टारगेट यहाँ पर भी हीट हो चुक है था तिससे स्टोक दिया था यहाँ पर हम UPL अगर हम UPL का स्टोक को देखते हैं वैसे UPL नहीं यहाँ पर इंबर्स हेट अंचल्दर का पैटरन था लेकिन ब्रेक नहीं कर पाया मतलब यहाँ आपर बाइंग या सेलिंग कुछ भी नहीं मिला लेकिन इस स्टोक को UPL को आप काल के लिए ट्रेक कर सेकते हो यहाँ पर काल आपको ब्रेक आउट मुलने का पुरा चांस ही इस ट्रेंड ल पको मिला होगा पहला जोमरा टार्गेटकीट था दूसौरत साथ रूपी यह दोनु ढईय तक गय था तो पहला टार्गेट तक घए प्रफिट जुरूर मिला होगा लेकिन आपके यह पर लॉस नहीं होगा तो यह काल की सेशन के लिए अगर हम बैंक निप्टी का लेवल को देखते हैं तो देखें क्या-क्या इंटारे लेवल बैंक निप्टी में निकल कर रहे हैं सबसे इंपोर्टेंट लेवल यह आपर जो सबस्क्राइब कर जाते हैं तो यहां से आपको कॉल ले सकते हैं अच्छी मोमेंटम हमें मिल सकती है पूर्ट साइट के लिए अगर इसे प्रेक कर रहे तो एक सपोर्ट बन जाएगा फिलाल आभ एक रिस्टेंस है तो बहला रिस्टेंस आपने निकल कर रहा जाते हैं 39370 क अगर यह लेवल टूट जाते हैं तो दूसरा रिस्टेंस निकल कर रहाते हैं 49370 के लेवल लेकिन अगर बैंक निप्टी 49370 के लेवल को ब्रेक कर जाए तो आप शाप मोमेंटम मिल जाए कि कि इसका बहुत ही अच्छी हाई जो पिसला सब्ता का हाई है उस हाई को यहां और ब्रेक कर जाएगा तो बहुतो इस शाप मोमेंटम मिल सकते तो फिलाल बैंक निप्टी आपर पूरी तरफ से ले लिया है आज काल ही लेकिन आज पूरी तरफ से कॉंफरम किया है कि हम रिवर्ट से ले लिया है उपूर की तरफ तो दिखे यह हो गई हमारा रेजिस्टेंस लेवल लेकिन अगर फॉल करता है बाइसे तो सपोर्ट किया करें पहला सबसे इंप्पॉर्टं सपोर्ट है उन सबसे वह आता है तो बैंक टिम्टी का फिला रेंज यहां पर होने वाला है मेरी ख्याल से 49,150 और 38,750 इन दोनों रेंज के बीस में आपको काल ट्रेट करता हूँ नजर आएगा लेकिन अगर ब्रेक कर जाए तो अच्छी मोमेंट मिल भी सकता है कालकिसेशन के लिए अगर हम निप्टी का लेवल्स को देखते हैं तो दिखें क्या-क्या इंटारे लेवल्स निकाल कर रहे हैं सबसी इंपोर्टेंट जो लेवल निप्टी के लिए निकाल कर रहे हैं कालकिसेशन के लिए वो 17,330 का लेवल का लेवल पर मिल रहा है यह पहला रेजिस्टेंस के अगर आप करें तो अगर आप कॉल लेते हुए तो दिखिए यहां इसका पूरा चांस है लेकिन अगर मार्केट गेब डाउन ओपिनिंग हो मतलब सब्सक्राइब तो आप सकते हैं तो सपोट निकल करें तो यहांपर अगर मार्केट इसे भाडर मेंट अब न लेपाए और सब्सक्राइब अब कर वर यह सब्सक्राइब ब्रेक नेकार पड़े तो फिर से आप मुमेंट मिलेगा तो हम कॉल ले सकते हो तो फिर लाद दो लेवल सबसे इंपोर्टन लेवल है एक है 17330 का लेवल दूसरा से 17720 का लेवल और 17520 के लेवल यह तीन लेवल बहुत इंपोर्टन लेवल